अध्यात्म के मार्ग के कुछ साधकों ने महर्षि रमण से तप, एकाग्रता, समाधि, निर्वाण, परमात्मा, इन सब के बारे में कुछ प्रश्न किए। एक साधक ने पूछा कि महर्षि, हमें तप करते समय किस पर अपनी दृष्टि एकाग्र करनी चाहिए? हमारा मन अपने उच्चारित शब्दों पर एकाग्र होता है, तो इसके लिए हमें क्या करना चाहिए? तब महर्षि ने कहा, तप किस लिए है? महर्षि, तप तो आत्म साक्षात्कार के लिए है। ठीक है, तप साधक की योग्यता के अनुसार होता है। व्यक्ति को ध्यान हेतु आकृति की आवश्यकता है, किंतु यही पर्याप्त नहीं है। क्या कोई साधक सदैव एक ही आकृति पर दृष्टि स्थिर रख सकता है? अतः आकृति की अभिपूर्ति जप इसके द्वारा होगी। जप दृष्टि के अतिरिक्त मन को आकृति में स्थिर करने में सहायता करता है। इन प्रयासों का परिणाम मन की एकाग्रता है, जो कि अंतिम लक्ष्य है। साधक जिसका चिंतन करता है वही हो जाता है। कुछ साधक आकृति के नाम से ही संतुष्ट हो जाते हैं। प्रत्येक आकृति का नाम अवश्य ही होगा। वह नाम ईश्वर के समस्त गुणों का सूचक है। निरंतर जप अन्य समस्त संकल्पों को हटाकर मन को निश्चल कर देता है। यही तप है। एकाग्रता ही आवश्यक तप है। तप क्या है? यह प्रश्न यह जानने के लिए किया गया था कि यह किस उद्देश्य का संपादन करता है। यह उद्देश्य के अनुसार रूप धारण करेगा। महर्षि, क्या त्यागमय जीवन भी तप नहीं है? यह भी एक प्रकार का तप हो सकता है। त्यागमय जीवन वैराग्य से होता है। महर्षि, मैंने एक व्यक्ति को उसके पूरे जीवन भर अपनी बांह को ऊपर किए देखा है।
यही वैराग्य है। तो महर्षि, इसके लिए किसी को अपनी देह को पीड़ा क्यों पहुंचानी चाहिए? तुम समझते हो कि यह पीड़ा है, जबकि यह व्रत है तथा दूसरे व्यक्ति के लिए यह एक उपलब्धि है, आनंद है। ध्यान बाह्य तथा आंतरिक अथवा दोनों प्रकार का हो सकता है। बाह्य आकृति की अपेक्षा जप का अधिक महत्व है। यह तब तक करना चाहिए जब तक यह सहज न हो जाए। इसका प्रारंभ प्रयास से होता है और जारी रहता है जब तक स्वतः ही न होने लगे। सहज होने पर इसे साक्षात्कार कहते हैं। अन्य कार्य करते हुए भी जप किया जा सकता है। वह जो है वही एकमात्र सत्य है। इसे आकृति, जप, मंत्र, विचार अथवा किसी भी प्रकार के प्रयास से प्रस्तुत किया जा सकता है। अंततः वे समस्त अपने आप को उसी एक अद्वितीय सद्वस्तु में रूपांतरित कर लेते हैं। भक्ति, विचार और जप असत को हटाने के लिए केवल हमारे प्रयासों के भिन्न रूप हैं। इस समय असत एक मोह ही है, सत्य हमारा वास्तविक स्वरूप है। भ्रांति के कारण हम असत में अर्थात संकल्पों एवं सांसारिक कार्यों में दृढ़ हो रहे हैं। इनकी समाप्ति से सत्य प्रकट होगा। हमारे प्रयासों का ध्येय इनको दूर करना है। यह केवल सत्य के चिंतन से किया जा सकता है। यद्यपि वह हमारा वास्तविक स्वरूप है, तथापि ऐसा प्रतीत होता है जैसे हम सत्य का चिंतन कर रहे हैं। वास्तव में हम जो कुछ करते हैं वह इतना ही है कि हमारे वास्तविक स्वरूप के प्रकट होने में जो बाधाएं हैं उनको दूर कर दें। इस प्रकार ध्यान अथवा विचार अपने मूल स्वरूप में लौट जाता है। महर्षि, क्या हमारे प्रयास निश्चय ही सफल होंगे क्या? साक्षात्कार हमारा स्वरूप है। यह कोई नवीन वस्तु नहीं जिसे प्राप्त करना है। जो नवीन है वह शाश्वत नहीं हो सकता। इसलिए यह संदेह करने की आवश्यकता नहीं है कि जीव आत्मा की प्राप्ति करेगा भी या नहीं। महर्षि, एकाग्रता क्या है? दृष्टि को भ्रूमध्य में कैसे स्थिर करें?
इन वस्तुओं को हम कैसे देखते हैं? प्रकाश है जिससे ये देखी जाती हैं। तुम्हारे प्रश्न का आशय यह पूछना है कि उस प्रकाश को कैसे देखते हैं। महर्षि, भ्रू मध्य के बीच में जो बिंदु है उसका क्या महत्व है? इस प्रकार कहने का तात्पर्य है, अपने नेत्रों से मत देखो, आंतरिक दृष्टि से देखो। तो महर्षि, प्राणायाम किस लिए है? केवल मन को वश में करने के लिए। मन प्रकाश एवं पदार्थ दोनों प्रकार से कार्य करता है। यदि उसे पदार्थों से वंचित कर दिया जाए तो केवल प्रकाश ही रहेगा। महर्षि, किंतु हमारे लिए यह जानना आवश्यक है कि ऐसा प्रकाश है भी या नहीं। ऐसे प्रकाश के अभाव में दृष्टि अथवा संज्ञान असंभव है। सुषुप्ति में तुम किसी वस्तु की अनुभूति कैसे करते हो? हमारी अनुभूति का संबंध वर्तमान अवस्था से है। चूंकि यहां प्रकाश है, दृष्टि के लिए प्रकाश अनिवार्य आवश्यक गुण है। हमारे दैनिक जीवन में यह स्पष्ट है, समस्त प्रकाशों में सूर्य प्रकाश सर्वाधिक महत्वपूर्ण है। इसलिए करोड़ों सूर्यों के वैभव का वर्णन किया जाता है। महर्षि, यदि हम आंख की पलकों को अपनी उंगलियों से दबाते हैं तो एक प्रकाश की अनुभूति होती है। तो ऐसे प्रकाश को देखने से क्या लाभ होता है? यह इसलिए किया जाता है कि हम कहीं लक्ष्य को न भूल जाएं। इस पद्धति से व्यक्ति को यह सहायता मिलती है कि ध्यान अन्य कार्यों की ओर नहीं जाता, पदार्थ दिखाई देते हैं अथवा प्रकाश प्रकट होता है, क्योंकि वहां दृष्टा ऐसा करने के लिए है। दृश्य दिखे या न दिखे, इससे दृष्टा पर कैसा प्रभाव पड़ता है। यदि प्रकाश अर्थात प्रज्ञाता अथवा चैतन्य का दर्शन हो जाए तो देखने के लिए कोई पदार्थ नहीं रहेगा, केवल शुद्ध प्रकाश अर्थात चैतन्य ही बचेगा। महर्षि, फिर प्राणायाम क्यों आवश्यक है?
श्वास का संयम तथा नियंत्रण केवल मन को वश में करने के लिए है, जिससे मन इधर उधर न भागे। तो महर्षि, क्या यह केवल मन को वश में करने के लिए है? यही पर्याप्त नहीं है कि प्रकाश का दर्शन हो जाए। यह भी आवश्यक है कि मन एक ही क्रिया में संलग्न रहे, जैसे हाथी की सूंड तथा लोहे की जंजीर के उदाहरण में बताया गया है। महर्षि, किसी व्यक्ति को चिंतामणि, कुंडलिनी, आत्मा ये सब प्राप्त करने में कितना समय लगता है? चिंतामणि का उदाहरण योग वाशिष्ठ में पाया जाता है। चिंतामणि आत्मा के वास्तविक स्वरूप का सूचक है। इसकी कथा इस प्रकार है। एक व्यक्ति चिंतामणि की प्राप्ति हेतु तपस्या कर रहा था। उसके हाथ में रहस्यपूर्ण ढंग से एक मणि आकर गिरी। उसने सोचा कि यह चिंतामणि नहीं हो सकती, क्योंकि उस मणि को प्राप्त करने के लिए उसका प्रयास अत्यंत अल्प एवं सामान्य था। उसने उसे त्याग कर तपस्या जारी रखी। बाद में एक साधु ने उसके समक्ष कई पहलू वाला कटाई किया हुआ देदीप्यमान रत्न प्रस्तुत किया। वह मनुष्य उसके रूप को देखकर आकर्षित हुआ, किंतु उसे लगा कि उसकी मूल कल्पना के अनुसार वह उसकी इच्छाएँ पूर्ण करने में समर्थ नहीं है। इसी प्रकार आत्मा अंतर्निहित होने से उसे अन्यत्र खोजने की आवश्यकता ही नहीं है। पुनः एक हाथी के साथ उसका महावत प्रायः छेड़खानी किया करता था। एक बार महावत दुर्घटनाग्रस्त होकर के नीचे गिर पड़ा। हाथी उसे वहीं मार सकता था, पर उसने ऐसा नहीं किया। तथापि बाद में महावत ने वन में एक बड़ा गड्ढा खोदकर हाथी को खत्म कर दिया। चुड़ाला ने इस कहानी से शिखिध्वज की भूल दिखाई है। उसे अपने राज्य के शासनकाल में भी वैराग्य था तथा यदि वह प्रबल चेष्टा करके अपने वैराग्य से अहंकार को मार देता तो आत्म साक्षात्कार कर लेता, पर उसने ऐसा नहीं किया। परंतु वन में गया और तपस्या का कार्यक्रम बनाया, पर अठारह वर्ष की तपस्या के बाद भी कुछ सुधार न कर सका। वह अपनी निज की बनाई हुई सृष्टि का ही शिकार बन गया।
चूड़ाला ने उसे अहंकार को त्याग कर आत्म साक्षात्कार करने का परामर्श दिया, जिसका पालन करके वह मुक्त हुआ। चूड़ाला की कथा से यह स्पष्ट है कि अहंकार सहित वैराग्य वृथा होता है, जबकि अहंकार के अभाव में समस्त परिग्रह का भी कोई महत्व नहीं है। महर्षि, निर्वाण क्या है तथा शुद्ध आत्म चैतन्य का अनुभव क्या है? निर्वाण पूर्णता है। पूर्णावस्था में न दृष्टा है न दृश्य है, वहां न कुछ देखने को है, न कुछ अनुभव करने को है और न ही कुछ जानने को है। देखना तथा जानना मन के कार्य हैं। निर्वाण में मैं हूं की आनंद पूर्ण शुद्ध चेतना के अतिरिक्त और कुछ भी तो नहीं है। महर्षि, लोग सेवा के विचार को इतना अधिक आग्रह क्यों देते हैं? ठीक इस तरह के सेवा के आंदोलनों का यही लाभ है कि वे मनुष्य को निस्वार्थ बनाते हैं तथा उसे परम सत्य के लिए उद्यत करते हैं। सेवा, प्रार्थना और जप की तरह तथा परमात्मा के नाम से किया गया व्यवसाय भी परम लक्ष्य आत्म साक्षात्कार की प्राप्ति कराता है। महर्षि, परंतु कितने समय के बाद और फिर जिस मनुष्य में पूर्ण ज्ञान की पात्रता है वह दूसरे ज्ञान में क्यों लगे, सेवा में क्यों लगे? प्रत्येक वस्तु अपने नियमित समय पर ही होती है। जो मनुष्य पूर्ण ज्ञान का पात्र है वह किसी न किसी प्रकार उससे परिचित होकर उसका साधन करेगा ही। उसे यह अनुभूति होगी कि आत्मविद्या समस्त सद्गुणों में उच्चतम है तथा यात्रा का अंत भी है। बाह्य समाधि जगत का साक्षी होते हुए भी अंदर से उसके समीप पहुंचे बिना सत्य पर दृढ़ रहना है। वह ऐसा सागर है जो तरंगहीन होने के कारण शांत है। आंतरिक समाधि में देह चेतना का लुप्त होना सन्निहित है। महर्षि, क्या जब सहज समाधि होती है तो क्या इस शरीर का भान, देह चेतना का भान लुप्त हो जाता है?
देह चेतना क्या है? इसको खोजो तो सही। इसके लिए देह तथा उस तक सीमित चेतना का होना आवश्यक है, जो एक साथ मिलकर देह चेतना बनाते हैं। इनका अन्य चेतना में होना आवश्यक है, जो पूर्ण है तथा यथार्थ है। इस पर टिको, यही समाधि है। जब देह चेतना नहीं होती, तब यह रहती है, क्योंकि यह उससे परे है। जब देह चेतना होती है, तब भी इस संपूर्ण चेतना का अस्तित्व रहता है। इस प्रकार संपूर्ण चेतना की सत्ता सदैव है। देह चेतना समाप्त हो गई हो अथवा देह चेतना विद्यमान हो, इसका कोई महत्व नहीं है। जब देह चेतना लुप्त हो जाती है, तब समाधि आंतरिक है, और जब वह रहती है, तब यह बाह्य समाधि है। बस इतना ही है। मनुष्य को छह समाधियों में से किसी एक में अवश्य ही रहना चाहिए, जिससे कि उसके लिए सहज समाधि सुलभ हो सके। महर्षि, मेरा मन एक पल के लिए भी उस अवस्था में अस्त नहीं होता, उस अवस्था में रुकता नहीं है। एक प्रबल पूर्ण विश्वास की आवश्यकता है कि मैं आत्मा हूं और मन तथा बाहरी दृश्यों से, इस शरीर से, विषयों से परे हूं। ऐसा विश्वास तुम्हारे अंदर होना चाहिए, उसे दृढ़ करो। महर्षि, फिर भी मन उसे अस्त करने के प्रयास के विरुद्ध रज्जु प्रमाणित होता है। यह मिथ्या नहीं लगता, संसार वास्तविक लगता है। यदि मन सक्रिय है तो भी उसका क्या महत्व है? ऐसा केवल आत्मा के अधिष्ठान पर ही होता है। मानसिक कार्यकलापों के समय भी आत्मा पर टिके रहो। महर्षि, मैं अंदर तक पर्याप्त गहराई तक नहीं जा सकता। ऐसा कहना गलत है। अभी तुम आत्मा में नहीं हो तो कहाँ हो? तुम्हें जाना कहाँ है? केवल आवश्यकता इस दृढ़ विश्वास की है कि तुम आत्मा हो। वस्तुतः यूं कहें कि अन्य क्रियाएं तुम्हारे ऊपर आवरण डाले रखती हैं। हाँ महर्षि, ऐसा ही है। इसका अर्थ है कि विश्वास दुर्बल है, उसे मजबूत करो।
महर्षि, नाम जप करते समय और उसे एक घंटे तथा अधिक समय तक करने के पश्चात मुझे एक निद्रा के समान अवस्था हो जाती है। जागृत होने पर मुझे ध्यान आता है कि मेरा जप बीच में रुक गया था, अतः मैं पुनः आरंभ करता हूँ। निद्रा तुल्य है। यह ठीक है, यही तुम्हारी सहज अवस्था है। चूंकि अभी तुम अहंकार से जुड़े हुए हो, अतः तुम सहज अवस्था को कोई वस्तु मानते हो जो तुम्हारे कार्य में बाधा डालती है। तुम इस अनुभव की आवृत्ति करते रहो जब तक कि तुम्हें यह अनुभूति न हो जाए कि यही तुम्हारी सहज अवस्था है। तब तुम्हें ज्ञात होगा कि जप सब बाहरी हैं, तथापि यह अपने आप ही होता रहेगा। तुम्हारा वर्तमान संशय मिथ्या तादात्म्य के कारण है। जप का अर्थ है अन्य समस्त संकल्पों को हटाकर केवल एक विचार में टिके रहना। जप का यही उद्देश्य है। इससे ध्यान स्थिर होता है, जिसका अंत आत्म साक्षात्कार में है। महर्षि, क्या मन की एकाग्रता भी एक साधना है क्या? एक वस्तु का चिंतन एकाग्रता नहीं है। इसके विपरीत यह उन समस्त संकल्पों का शमन है जो हमारे वास्तविक स्वरूप के दर्शन में बाधा डालते हैं। हमारे समस्त प्रयत्नों का अभिप्राय केवल अज्ञान के आवरण को हटाना मात्र है। अब संकल्पों को शांत करना कठिन प्रतीत होता है। आत्म सुधार करने की अवस्था में संकल्प करना अधिक कठिन लगेगा। इसका कारण है कि क्या वास्तव में वस्तुएं हैं भी जिनका चिंतन किया जाए? केवल आत्मा ही है। संकल्प तभी होंगे जब दृश्य पदार्थ हों, पर दृश्य पदार्थ हैं ही नहीं, फिर संकल्प उदय ही कैसे हो सकते हैं? स्वभाव के कारण हमें ऐसा विश्वास हो गया है कि संकल्प न होने देना कठिन है। यदि भूल मालूम हो जाए तो व्यक्ति चिंतन करके अपनी शक्ति का अनावश्यक अपव्यय करने की मूर्खता नहीं करेगा।